हाई एवरिवन, सवने मारा जैस अंसकार, तुड़े, I am going to teach you standard 9, हिंदी, लेशन नमबर 21, क्रांटी कारी शेखर का बच्पन, प्रस्तु लेशन एक उपान्यास में से लिया हुआ छोटाशा अंश है, हम सभी जानते हैं, कि अंग्रे जोने, ब्रिटी शरों ने हम पर 500 सल से भी ज्यादा राज किया, हमें गुलाम बना कर लखा, कई सारी चीजें हमसे छीन ली, ये सब बाते हमें हिष्ट्री में दिखाई देती हैं, लेकिन जब देश में अहसकार का आंदोलन चल रहा था, देश को आजाद करने की आंधी चल रही थी, तब केतने बड़े-बड़े स्वातंत्र शेनानियों ने अपना खून देकर हमें आजाद किया है, हमें उसका रून उतारने का आउसर मिले, तो उतार ना है, वरना एसे रून से हम कभी मुक्त नहीं होते हैं, जैसे हम अपने माता-पिता और गुरु के रून से मुक्त नहीं होते हैं, वेसे ही हम स्वातंत्र सेनानियों के रून में से मुक्त नहीं होते हैं, कितना कितना बलिदान दिया कितना कितना तियाख किया कितनी सारी तकलिफे जेली यहां तक की मृत्यू दंड तभी जाकर हमें स्वतंत्रता मिली है इटलिश हम ऐसा तो कर ही सकते है कि वह स्वतंत्रता हम बरकरार रखे हम कायम रखे आज समाज में दूशन हे ही कई सारे दूशनों ने हमारे समझ को बंदी बना कर रखा है हमारे देश को बंदी बना कर रखा है एसे दूशनों से छुटकारा पाए पाने का कोशिश करे, प्रयत्न करे वह भी एक स्वातंत्रता बनाने वाली बात होगी प्रस्तुत लेशन में निडर आजाद, चंदर शेखर आजाद केसे थे, उसके लक्षन केसे थे उसका दिमाग केसा था, वो किस दिशा में चलता था ये सब बाखुबी दर्शाने का छोटा सा प्रयत्न किया है असे योग की एक ऐसी लहराई कि शारादेश उसमें बह गया सेखर भी उसमें बेहने की चेश्टा करने लगा जब वो नहीं बह पाया, तब हाथों से खेल कर अपने को बहाने लगा बहुत छोटा था चंद्रशेखर, वो समझ पाता था कि देश में क्या चल रहा है क्या हो रहा है, अभी किसकी जरूरत है लेकिन उम्र की, आयू की वजह से वो जितना करना चाहता था वो नहीं कर पा रहा था उसने वीदेशी कपड़े उतार कर रख दिये जो दो-चार मोटे देशी कपड़े थे उसके पास वहीं वो पहनने लगा बहार गुमने फिलने जाना, उसने छोड़ दिया क्योंकि इतने देशी कपड़े उसके पास नहीं थे कि वो बहार जा सके प्रायह दूपहर को वो अपनी खिड़की पास खड़ा रहता और बहार देखता रहता कभी दूर से जब वो बहुत से कंठों की समावेद पुकार उस तक पहुँचती थी असकर क्या करना है सभी वीदेशीयों चीजों का यहां तक की कपड़ों का वित्याद करना है एसा उसके समझ में आ गया उसने सारे वीदेशीक कपड़े उतार कर रख दिये हाला कि उसके पिता जी बहुत बड़े अपसर थे घर में अंग्रे जी का वातावरण था घर का रहें सहें बहुत अच्छा था बच्चों को किसी भी चीज की कमी नहीं थी वो शिक्षा हो खाने पेनी की बात हो खेलने की बात हो या फिर कपड़ों की बात हो लेकिन चंद्रशेखर ने उस आंधी में आकर सारी वीदेशी चीजों का त्याग कर दिया घर में दो चार देशी कपड़े थे उससे वो काम चलाने लगा सोचो कितना बड़ा योगदान देशी कपड़ों की वज़े से वो बहार गुमना फिरना बंध हो गया लेकिन दो बहर को वो खिडकी के पास खड़ा रहता और बहार क्या हो रहा है वो देखने की चेश्टा करने लगता गांधी का हो बोल बाला दुश्मन का हो मूँ काला तब उसके प्राण पुलकी तो उड़ते और वो अपनी खिडकी से पुकारने लगता गांधी का हो बोलबाला, दुश्मन का मुँ हो काला तभी उसके कंठ में वो आवाज मिक्स हो जाती उसके करणपटल में वो आवाज मिक्स हो जाती कानों से लेकर वो स्लोगन उसके दिल और दिमाग पर छागया कि गांधीक जी का हो बोलबाला, दुश्मन का मुँ हो काला उससे आगे वजहा नहीं सकता घर में से अनुमती ही नहीं थी लेकिन अनुमती का नो होना ही एक अंकूश था निरंतर वो कोई मार्ग डुनूटेने के लिए प्रेरित हो जाता गर में अंकूश था, गर में वातावरान सक्त था लेकिन ये अंकूश नहीं उसको दुसरा मार्ग डुनने के लिए प्रेरित कर दिया मा के अतिरी सारे लोग एक दिन बाहर गए हुए थे माने कोठे पर बेठी थी शेखर ने सब कमरों में जाकर विदेशी कपड़े बटोरे खुली जगा पर धेर किया फिर लेंपे लाकर उन पर मिटिक का तिल उंडेला और आग लगा दि मार्ग मिल गया एक दिन मा अकेली ही थी घर पे असकार आंदोलन में विदेशी व्यक्तियों का विदेशी कपड़ों का त्याग करने की सोच थी तभी मोका देखकर शेखर ने सारे कपड़े घर के सभी लोगों के कपड़े इकठा कर लिये और उसको आग लगा दि सेखर को ये बहुत अच्छा लगा अपने एक कदम पर मन्ने वाली सफलता उसे नसीला बना देती है और वो आख की चारों और गला फाड़ फाड़ कर नाचने लगा और गाने लगा के गांधी जी का हो बोल बाला दुश्मन का मुह हो काला थोड़ी देर में मा आई थोड़ी देर में वीदेशी शेखर के गाल भी वीदेशी हो गये जलने लगे लेकिन धेर तो राख हो गया थोड़ी देर में ये सुनकर ये देखकर मा दोड़ी दोड़ी नीचे आई और बहुत पीटा लेकिन सारी वीदेशी कपड़े राख हो गये इस बात का शेखर को संतोज था सेखर के मन में वीदेशी मात्रप्रती के लिए धुना हो गई उसने देखा कि हमारी नस नस में वीदेशी प्रभुत्व हे ही नहीं लेकिन आंतक बरा हुआ है उसने पुरानी बाते याद आई नहीं वो देखने लगा कि ध्यान से देखा कि पीता भाईयों से अंग्रेजी में बात करने को कहते है यह सब शेशों से अंग्रेजी बोलना चाहते है हिंदी तो अभी शीख रहा है उसकी पहली आया इसाई थी वो अंग्रेजी ही बोलती उसका पहला गुरू जिसके साथ दिन भर उसे बिताना होता था वो एक अमिनकर मिश्री था जो पढ़ाता चाहे कुछ नहीं मगर दिन भर अंग्रेजी की शिक्षा देता था चंद्रशेखर को अतित की याद आ गई कि पहले से ही हमारे घर में तो इंग्लीश का ही बोल बाला है हिंदी तो अब सीख रहे है पिता जी और भाई आपस में इंग्लीश में बात कर रहे हैं और पिता जी इंग्लीश में बोलने के लिए इंग्लीश केडवनी के लिए जोर देते हैं घर में अंगरेज मिशनरी जो पढ़ाता कुछ भी हो लेकिन सारा दिन इंग्लीश बोलता रहता है सेखर ने देखा कि यदि मात्रुभास आवे है तो वो हमसे पहले सिखाते अंग्लेश जी उसकी मात्रुभासा है तो वीदेशी ही उनकी मा उनके आत्मभीवान को बहुत सक्त धक्का लगा जिसे मैं ध्रूनित समत्ता हूँ उसी वीदेशी को मा कहने के लिए बाधियों हूँ उसने उसी दिन बड़ी लगन से हिंदी पढ़ना आरम किया और चेश्टा से अपने बादचित में से अंग्रेजी शब्दा निकालने लगा अपनी आदतों से वो वीदेशी अभ्यास को दूर करने लगा इतनी समझ उसमें आ गई कि हिंदी हमारी मातरुभाशा है इंग्लीश हमारी मातरुभाशा नहीं है मैं अपनी मा से अपना लगाउ कैसे दूर कर सकता हूँ पढ़ने में और सुनने में ये बात बहुत छोटी है लेकिन उसका गनान उसका अर्थ बहुत बड़ा है अभी अपने को दूर हटाकर औरों को अपने नजदिक नहीं लाना है अच्छी परदेशी बात सीखनी है समझनी है लेकिन हमारा जो अपनत्व है उसे हमें बरकरार रखना है बनाए रखना है तब ही से वो हिंदी बोलने लगा और हिंदी में कुछ शब्द न मिलने के कारण वो चेश्टा से अपनी बात औरों को समझाने लगा और अपने हिंदी के ग्नान को प्रामानित करने लगा और गांधी जी के प्रति अपनी श्रद्धा जिसे व्यक्त करने का कोई साधान उसे प्राप्त नहीं था उसने एक राष्ट्रिय नाटक लिखने का प्रारंभ किया जीवन में देखे एक मात्र खेल की स्मृति उसे ताजी थी वो गांधी जी के प्रति अपनी सोच अपनी लागनी व्यक्त करने की सोचने लगा ताकि मैं गांधी जी को कैसे इस्तमाल होने वाली चीजे दे सकूं उप्योगी हो सकूं इसलिए उसने नाटक लिखना आरंभ किया इसलिए नाटक लिखने में उसे कोई विशेश कठना ही नहीं हुई प्रस्तावना जियों कीतियों हत्याली केवल कुछ मामूली से परिवर्तन करने पड़े उसने बाद नाटक आरंभ हुआ एक स्वाधिन लोग तंत्र का भारत का विराट स्वपन जिसके राष्ट्रपति गांधी है और सिध्धी के लिए साधन है अनावरत कताई बुनाइन विदेशी माल और मनुष्य का परित्याग प्रति एक अउसर पर दूसरा गाल आगे कर देना जो गांधी जी की सोच थी जो विचार सन्नी थी वो इस नाटक में आ चुकी थी कि कोई एक तमाचा मारे तो दूसरा तमाचा खाने के लिए अपना दूसरा गाल आगे कर देना चाहिए इस बात से दुश्मन बहुत पच्छता आता है शर्माता है दूसरी बात स्वदेसी मनुष्य और स्वदेसी चीजों का उप्योग सत्य हरिश्चंद्र का इंद्रलोग प्रारम से हटकर अंत में आ गया अपने उपर शेखर की प्रतिमाद्वारा सूर्यस्त के सुनहरे टापू की चाप लेकर सेखर ने नाटक का अंतिम द्रश्य थिया स्वाधीन और बादाहिन भारत एक स्थूल आका एक स्थूल स्वपन नाटक का अंत यहीं था कि एक श्वतंत्र भारत जो किसी की बंधन में नहीं है एसे नाटक की शेखर ने रचना की नाटक तो पुरा हो गया शेखर ने सुन्दर सी साही से उसकी प्रतिली भी तयार की और अपने पुस्तक के नीचे छुपा कर रख दिया पहले साही तीक प्रयत्नों की गति उससे भी आती इसलिए अपना यह नाटक वो अमुल्य रित्न को कम नहीं समत्ता था सरस्वती को भी नहीं दिखाया और हर समय जहां जाता उसके मन में एक ही द्वनी गूंजती रहती कि मैं शेखर हूँ एक अपूर्व नाटक का लेखर शेखर और मैंने अकेले ही बिना किसी सहाईता के अपने हाथों से उसका निर्मान किया है स्वादीन बादाईन भारत उसका चित्र और मैंने ये नाटक ने चंद्र शेखर का आत्मविश्वास द्रड कर दिया हाला कि हम सब जानते है कि खुद वो नाटक लिखा ही नहीं जो कात्यों हत्रया लिया है लेकिन उसकी कल्पना का रंग उसमें डाला जैसा मुनासिप समझाए डाला और सुन्दर सी प्रतिनी पी भी दयार की लेकिन इस नाटक को पूरण करने में रचने में वो खुद अपने आपको बड़ा भाग्यवान समत्ता है शेखर के पीता एक दिन दोरे पर जा रहे थे शेखर भी साथ था बाकी पूर स्टेशन पर सामान रखकर पीता और पुत्र वेटिंग रूम के बहार टहल रहे थे शेखर कुछ आगे पीता जी कुछ पीछे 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 पास में एक लड़का आया शेखर के और उन्मुक होकर अंग्रेजी में बोला तुमारा नाम क्या है शेखर ने सीर से पेर तक उसको देख लिया लड़का एक अच्छा सा सूट पहने हुए था सीर पर अंग्रेजी टोपी और उसके स्वर में अहंकार था सायद वह अपने अंग्रेजी इग्नान का परिचय देना चाहता था अहंकार ही सब मुसिबतों की जड़ है अच्छा इंग्लिश आना अच्छी बात है अच्छी गुजरादी आना अच्छी बात है जो कुछ हमें सीखते हैं सीखने को मिला है वो अच्छे से सीखना एक आम बात है लेकिन कभी अहंकार नहीं करना चाहिए अहंकार ही सारी समश्याओं की जड़ होती है शेखर को प्रश्ण बुरा और अक्मान जनक लगा उसने उत्तर नहीं दिया कुछ इसलिए नहीं दिया कि पीछे पिता जी थे और पिता की उपस्थिती में बात करने के लिए वो जिजगता था पिता जी का इतना डर इतना खोफ उसके मन में था पहले के जमाने में घर के सारे बच्चे पिता जी से डरते थे आज पिता और पुत्र का सबंद फ्रेंडली हो गया है पुत्र कभी अपने पिता से बिना वज़ा के लिए डरता नहीं है बिना वज़ा किसी किसे भी डरने की आवश्यक्ता नहीं है हम माता पिता का सनमान करें ये बहुत अच्छी बात है उसका एक प्रकार का मरियादा का पालन करे अच्छी बात है लेकिन कभी जीवन में माता पीता से सच्ची बात करने का अउशर मिले तो बिना वजह डरने की कोई बात नहीं है हाला कि अभी इस समय में ऐसा वातावरण है कि बच्चे खुले मन से अपने माता पीता से अपने मन की बात कर सकते है उस लड़के ने समझना कि उसके सामना करने वाला कोई नहीं है वो लड़का शायद अंगरे जी जानता ही नहीं उसने अतिक रोब में कहा मेरा नाम ये है तुम कि स्कुल में पढ़ते हो शेखर के पिता बानों होते तो वो शेखर उससे जवाब दे देता लेकिन हिंदी में उसके मन में ये भी संदे था कि सायद लड़का कोई पाठ दूरा रहा है अंगरे जी उतनी जानता ही नहीं उस दुरुणा से उसने लड़के की और देखा और कोई उतर नहीं दिया शेखर जान गया कि वो लड़का इतनी अंगरे जी नहीं जानता जिसका वो दिखावा कर रहा है वो गोखन पटी है आगे से याद करके वो बोल रहा है हमारे वाक्य, हमारी बोली हमेशा वास्तविक होनी चाहिए जो याद करने वाला गोखा हुआ हम बोलते हैं सामने वाले व्यक्ति को वो स्वाभाविक नहीं लगता और हमारी बेअच्चती हो जाती है हमें दूसरों से बात करने के तरीके में स्वाभाविक ना का पहले ख्याल रखना चाहिए पिता ने कृध स्वर में कहा कि मेरा लड़का इंगलीज जानता है लेकिन जवाब नहीं देता शेखर ओर भी चूप हो गया वो लड़का मुश्कुरा कर दीरे से आगे चल गया पिता ने कहा इधर आओ शेखर उनके पीछे पीछे वेटिंग रूम में आया पिता ने उसका कान पकड़ कर पुछा जवाब क्यों नहीं दिया मुँ तुट गया है तुमारा तभी ट्रेन आई और शेखर कुछ उत्तर देने या न देने की गुस्था के से बच गया दूसरे दिन घर पर पिता ने मा से कहा हमारे लड़के साव बुद्धु है किसी के सामने कुछ भी बोल नहीं सकते शेखर ने ये सुन लिया ये लेसन यही समाप्त होता है लड़के ने आकर इंगलिश प्रभाव डालने का प्रयत्न किया शेखर कहीं ज्यादा इंगलिश जानता था बोल सकता था समझ शकता था लेकिन वीदेशी व्यस्तु का परिग्रह त्यागने का परिग्रह के कारण उसने कुछ उत्तर नहीं दिये पिताजी ऐसा समझे कि शेखर बुद्धु है वो इंगलिश नहीं जानता जानता है तो बोल नहीं पाता एसी गलत फेमी पिताजी के मन में हुई लेकिन पितापुत्र की मरियादा के कारण शेखर ने उसे कुछ नहीं कहा कुछ उत्तर नहीं दिया कुछ भी बात का क्लिरिफेकेशन नहीं दिया पिताजी इसी वहम में है के हमारे बच्चे साव बुद्धु है उसने शेखर की माताजी को भी कहा के हमारे बच्चे साव बुद्धु है शेखर ने सिर्फ ये सुन लिया कोई भी प्रतियुत्तर नहीं दिया इस बात पर ये लेशन यहाँ पर संपुर्ण होता है लेकिन इस पार्ट से इस लेशन से हमें ये सिख मिलती है कि आयू कोई भी हो उमर कोई भी हो लेकिन जिस मुकाम पर जो काम करना है वो हमें करना ही है शेखर को आजादी में रज था वो आजादी के बहाओ में बेहने लगा और अपना योगदान दिया ये लेशन यही पर समाप्त होता है वी विल मीट यू इन नेक्स्ट वीडियोज त्या सुधी स्टे सेफ श्टे होम जैद्वार कादिश जाज एक वालगव प्यू श्टे वालगवार कादिश प्काद़श्वार कादिश और रया उपकादिक रहाँ यावड़ के वीगह झालभव प्पकादिए